प्रदेश में अभी सरकारी स्कूलों में नामांकन पखवाड़ा चल रहा है और अभी विशेष अभियान चलाया जा रहा है कि अधिक से अधिक बच्चे स्कूलों में आकर दाखिला लें। ऐसे में जो अभिभावक हैं वह अपने बच्चों का स्कूलों में नामांकन कराने को लेकर काफ़ी उत्सुक हैं।
बच्चे तो बहुत दिनों से स्कूल नहीं जा रहे हैं कोरोना के डर से और उनका जो कोर्स है पीछे का सब छूट चुका और एडमिशन होना चाहिए अनिवार्य है और सरकारी स्कूल में उसका पढ़ाई जो पहले छूट चुका है उसको भी कोशिश किया जाए कि हंड्रेड परसेंट उसका पढ़ाई पूरा किया जाए और अच्छा से पढ़ाई लिखाई किया जाए। बच्चे तो शिक्षा पर आधारित हैं, शिक्षक हों या बच्चे हों, उनको शिक्षा से जोड़ा जाए, अच्छा से अच्छा पढ़ाई दिया जाए।
आप लोग नाम लिखाएँगे अपने बच्चों का स्कूलों में?
सरकार की अच्छी पहल है कि बच्चों को पढ़ाने के लिए शिक्षा देने के लिए आगे भी आगे भी बढ़ रहे हैं सरकार भी और बिहार में शिक्षा अच्छी होने भी जा रही है।
जी अ, स्कूल में नामांकन शुरू हो गया, अपने बच्चों का नामांकन कराएँगे आप?
जी हाँ नामांकन कराएँगे। हमारे बच्चों हैं छोटे छोटे बच्चे लोग हैं और सरकारी स्कूल में नामांकन भी कराएँगे।
नामांकन का स्थिति आसपास के जो स्कूल है मिडिल स्कूल वो लोग काफ़ी लड़के हैं जो मेरे यहाँ एडमिटेड होते हैं। उनका यहाँ से लड़के संपर्क में आ गए हैं, वो नामांकन के लिए लगे हैं। और हम लोग भी उनको नामांकन हेतु चौदह तारीख से उनका कार्य शुरू हो जाएगा। प्रचार प्रसार में हम लोगों ने सरकार के जो निकला था रैली, उसमें भाग लिए शिक्षक और बच्चे भी भाग लिए। तो प्रचार प्रसार में हम लोग को कमी नहीं रखें, सूचना भी निकाला हुआ है कि अधिक से अधिक लड़के नामांकन लें, नामांकन पखवाड़ा चल रहा है। तो प्रचार प्रसार में हम लोग पीछे नहीं हैं और आशा है कि हमारे यहाँ जितने लड़के आते हैं उनसे कम इस साल भी नहीं आएँगे।
तो निश्चित तौर पे जो अभिभावक है उनका कहना है कि बच्चे एक साल से घर बैठे रह गए, ऐसे में उनकी पढ़ाई काफ़ी प्रभावित हो गई है। ऐसे में बच्चे सही से पढ़ाई के दिशा में लौटे, इसलिए स्कूलों में वह नामांकन कराना चाह रहे हैं। वहीं जो स्कूल के अध्यापक हैं उनका कहना है कि नामांकन में अच्छी रुचि देखने को मिल रही है, बच्चे आ रहे हैं और उनका नामांकन हो रहा है। इसके अलावा स्कूल के तरफ से भी विशेष अभियान चलाया जा रहा है जागरूकता का, जिसके तहत स्थानीय वार्ड में जाकर घूम घूम कर सभी को प्रेरित किया जा रहा है कि बच्चे स्कूल में आएँ और स्कूल में आकर पढ़ाई करें। ETV Bharat के लिए पटना से सहयोगी अशोक के साथ कृष्ण नंदन।